हेलो एवरीवन, EXAM WARRIOR में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, कल की वीडियो हमने क्लास सिक्स के एनसीईआरटी के हिस्ट्री के प्रश्नों को देखा था, तो आज के इस वीडियो हम क्लास सेवन के हिस्ट्री के प्रश्नों को चैप्टर वाइज कवर करेंगे। पुस्तक का नाम है हमारे अतीत टू और अध्याय वन इसका है हजार वर्षों के दौरान हुए परिवर्तनों की पड़ताल। अब इसके प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है, खलीफाओं के प्रभुत्व को स्वीकार करने वाला कौन सा मुस्लिम समुदाय था? जिसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, सुन्नी समुदाय खलीफा के प्रभुत्व को स्वीकार करता था। वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। खलीफा क्या होते थे? तो खलीफा इस्लाम धर्म का नेतृत्व करने वाले को खलीफा कहा जाता था। और शिया संप्रदाय की बात करें, शिया समुदाय के लोग मोहम्मद साहब के दामाद अली को मुसलमानों का नेता मानते थे। किसे? पैगंबर साहब के दामाद अली को नेता कौन मानते थे? तो शिया संप्रदाय के लोग मानते थे। ठीक है, दोनों पॉइंट ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। सिकस्त लिपि कैसे लिखी जाती थी? सिकस्त लिपि कैसे लिखी जाती थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, दाएं से बाएं की ओर लिखी जाती थी सिकस्त लिपि। और एक थी आपका नस्तलिक, नस्तलिक लिपि, और ये कैसे लिखी जाती थी? तो ये आपका बाएं से दाएं की ओर लिखी जाती थी आपका नस्तलिक लिपि। और ये दोनों जो है अरबी और फारसी की लिपि, जैसे आपका हिंदी की लिपि है देवनागरी, ऐसे ही आपका अरबी और फारसी की लिपि है सिकस्त लिपि और नस्तलिक लिपि। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारतीय उपमहाद्वीप का मानचित्र कब बनाया गया? भारतीय उपमहाद्वीप का मानचित्र कब बनाया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, सन ग्यारह सौ चौवन ईस्वी में भारतीय उपमहाद्वीप का मानचित्र बनाया गया। किसने, किसके द्वारा? तो अल इद्रीसी के द्वारा। अल इद्रीसी के द्वारा, यह मोरक्को का था भूगोलवेत्ता, और ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसने जो है ग्यारह सौ चौवन में भारतीय उपमहाद्वीप का मानचित्र बनाया था। और इस मानचित्र में दक्षिण भारत उस जगह है जहां आज उत्तर भारत है, और श्रीलंका का द्वीप ऊपर की तरफ है, और इसके जो जगह के नाम थे वो अरबी भाषा में थे। ठीक है, ये पॉइंट्स भी आप ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। मध्यकाल में रहट का प्रयोग किस कार्य के लिए किया जाता था? रहट का प्रयोग किसके लिए किया जाता था? तो ये सिंचाई के लिए किया जाता था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? फोर इसका सही जवाब हो जाएगा। अब हम अध्याय टू की बात करते हैं। अध्याय टू का नाम है नए राजा और उनके राज्य। इसमें पहला प्रश्न आपका है, सोमनाथ मंदिर को कौन लूटा है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अक्सर पूछा जाता है, सोमनाथ मंदिर को कौन लूटा था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, महमूद गजनवी ने लूटा था। ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कब लूटा था? तो एक हजार पच्चीस छब्बीस ईस्वी में इसको लूटा था। और ये कहाँ पे? तो ये आपका गुजरात राज्य में है। अच्छा, जब ये उस लूटा था उस समय वहां का शासक कौन था? तो भीम प्रथम। अक्सर पूछा जाता था, पूछा जाता है ये कौन था? भीम प्रथम जो है उस समय वहां का शासक था। ठीक है, ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर हो जाए। यानी कि महमूद गजनवी एक हजार ईस्वी से एक हजार सत्ताईस ईस्वी तक भारत पर इसने सत्रह बार आक्रमण किया था।
आगे बढ़ते हैं, राजतरंगिणी किसके द्वारा लिखी गई है? ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। राजतरंगिणी किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये कल्हड़ की रचना है। वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। राजतरंगिणी में कश्मीर का इतिहास मिलता है, ठीक है, वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम बात करें चंद्रबरदाई की, चंद्रबरदाई की रचना का नाम क्या है? तो पृथ्वीराज रासो जो है चंद्रबरदाई की रचना है। अमीर खुसरो की बात करें, इसे भारत का तोता कहा जाता है। इसकी रचना की बात करें हम तो आसिका और तुगलकनामा, तुगलकनामा और आसिका किसकी है? तो ये अमीर खुसरो की रचना है। ये ध्यान रखिएगा, ये भी पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, पृथ्वीराज तृतीय और मोहम्मद गोरी के बीच युद्ध कब हुआ था? पृथ्वीराज तृतीय और मोहम्मद गोरी के बीच युद्ध कब हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बानवे में होते। ग्यारह सौ इक्यानवे में कौन सा युद्ध हुआ था? तो आपका तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था। तराइन का प्रथम युद्ध में विजयी कौन हुआ था? इसमें आपका पृथ्वीराज चौहान विजयी हुए थे, ठीक है। और ग्यारह सौ बानवे में कौन सा युद्ध हुआ था? तो आपका तराइन का दूसरा युद्ध ग्यारह सौ बानवे में हुआ था और इसमें कौन विजयी रहा था? तो इसमें आपका मोहम्मद गोरी विजयी था, ठीक है। ये पॉइंट ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, तंजावुर के बृहद, बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किस चोल शासक के द्वारा किया गया? तंजावुर में है आपका बृहदेश्वर मंदिर, इसका निर्माण किसने करवाया था? तो ये आपका करवाया था चोल शासक राजराज प्रथम ने। ऑप्शन क्या हो जाएगा? थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। और इसीलिए इसे बृहदेश्वर मंदिर को और किस नाम से जाना जाता है? इसे राजराज मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। कहाँ पे है ये? तंजावर में है। और राजराज प्रथम की हम बात करें तो ये चोल साम्राज्य का शासक था और इसने श्रीलंका के शासक महेंद्र पंचम, ध्यान रखिएगा, श्रीलंका के शासक महेंद्र पंचम को हराकर मुंडी चोल मंगलम, किसका? मुंडी चोल मंडलम की स्थापना की और मुंडी चोल देव की उपाधि भी धारण की थी। किसने? राजराज प्रथम ने। अच्छा, ये चोल वंश से संबंधित था। चोल वंश का शासक की स्थापना किसने की थी? तो विजयालय ने चोल वंश की स्थापना की थी, ठीक है। दोस्तों, इसके अलावा हमने एक दृष्टि पब्लिकेशन की एनसीईआरटी से संबंधित बुक है, उसमें आपका चैप्टर वाइज जो है सारे सब्जेक्ट के प्रश्न दिए हैं। तो आज सुबह हमने क्लास सिक्स के भूगोल के प्रश्नों की वीडियो हमने डाल दी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज चैनल पे जाके देख सकते हैं। दोस्तों, ये बहुत अच्छी बुक है, इसमें आपका सारे सब्जेक्ट के चैप्टर वाइज जो है प्रश्न दिए गए हैं। अगर आपने इसको पूरा देख लिया तो आपको एनसीईआरटी की बुक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बहुत अच्छे से इसमें सारा डिटेल वाइज दिया है, ठीक है दोस्तों। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, दक्कन के राष्ट्रकूट किन के सामंत थे? दक्कन के राष्ट्रकूट किसके सामंत थे? तो ये कर्नाटक के चालुक्य के सामंत थे। वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रकूट शासक दंत दुर्ग के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। राष्ट्रकूट शासक दंत दुर्ग के बारे में पूछ रहा है, तो पहला कह रहा है उसने चालुक्य शासक को उखाड़ फेंका, और दूसरा है उन्होंने हृदय गर्भ नामक एक यज्ञ किया। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा, एक और दो दोनों सही है। देखिए राष्ट्रकूट वंश की बात करें तो राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी? तो दंतिदुर्ग ने की थी। और राष्ट्रकूटों की राजधानी पूछा जाता है क्या थी? मान्यखेत जो है राष्ट्रकूटों की राजधानी थी। और राष्ट्रकूटों की भाषा पूछा जाए तो राष्ट्रकूटों की भाषा क्या थी? कन्नड़ थी। और दंतदुर्ग ने मालवा पर विजय अभियान किया और हृदय गर्भ यानी महादान यज्ञ किया था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, करों के प्रकारों के बारे में चोल शिलालेख में उल्लिखित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। करों के प्रकारों के बारे में चोल शिलालेख में उल्लिखित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कह रहा है, वेट्टी एक प्रकार का ऐसा कर था जिसे नगद रूप में संग्रहित किया जाता था। तो ये गलत हो जाएगा, ये नगद रूप में संग्रहित नहीं किया जाता था, बल्कि वेट्टी जो है कर नगद के रूप के बजाय ये जबरन श्रम, किसमें? जबरन श्रम के रूप में जो है यह लिया जाता था। और करा है कदमई एक भू राजस्व था, ये सही है आपका। कदमई जो है नामक ये क्या था आपका कर, ये भू राजस्व कर था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, त्रिपक्षीय संघर्ष के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। त्रिपक्षीय संघर्ष के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला करा, कन्नौज पर नियंत्रण त्रिपक्षीय संघर्ष का एक कारण था, सही है। प्रतिहार, राष्ट्रकूट और पालों के बीच त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ था, यह भी सही है। यानी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। ठीक है, ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर। डायरेक्ट प्रश्न बनता है कि ये जो त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ था किसके बीच, तो प्रतिहार, राष्ट्रकूट और पालों के बीच हुआ था। ठीक है, किसको लेकर, तो कन्नौज पर नियंत्रण को लेकर। अगला बढ़ते हैं, उत्तर मेरू शिलालेख किसके बारे में जानकारी प्रदान करता है? उत्तर मेरू शिलालेख जो है किसके बारे में जानकारी प्रदान करता है, तो इसका देख लेते हैं। पहला करा है, चोल काल में जिस तरीके से सभा का आयोजन किया जाता था इसके इसने इसमें उसका विस्तृत वर्णन है। सही बात है, वन इसका करेक्ट आंसर। चोल काल में जिस तरीके से सभा का आयोजन किया जाता था उसका उल्लेख इसमें किया गया है उत्तर मेरू शिलालेख में। देखिए वन इसका करेक्ट आंसर हो जाए। और ये उत्तर मेरू शिलालेख जो है ये कहां से मिला है, तो तमिलनाडु के चिंगलपुट जिले के उत्तर मेरू से यह प्राप्त हुआ था। ठीक है, इस अभिलेख के अनुसार सभा के लिए जो सदस्यता होती थी उसमें लिखा गया है कि सदस्यता के लिए ऐसी भूमि का स्वामी होना चाहिए जहां से राजस्व कर वसूला जाता था जा, जाता हो। और क्या उसके लिए और क्या जरूरी होता है था, तो उसके पास जो है घर होना चाहिए। सभा का जो सभा था उसके सदस्यता के लिए क्या होना चाहिए, घर भी होना चाहिए। और उम्र की बात करें तो 35 से 70 वर्ष की होनी चाहिए। और क्या था इसमें, तो वेदों का ज्ञान भी होना चाहिए। ये सब क्या था, सभा के लिए सदस्यता का जो है ये अर्हताएं थी। आगे बढ़ते हैं, अध्याय थ्री। अध्याय थ्री का नाम है दिल्ली के सुल्तान। दिल्ली के सुल्तान से प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, रजिया सुल्तान दिल्ली के गद्दी पर कब बैठी? रजिया सुल्तान दिल्ली के गद्दी पर कब बैठी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, 1236 में। ऑप्शन क्या हो जाएगा? टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। रजिया सुल्तान किसकी पुत्री थी? तो आपका ये इल्तुतमिश की पुत्री थी। किसकी? इल्तुतमिश की पुत्री थी। और ये 1236 से लेकर 1240 तक जो है दिल्ली सल्तनत की शासक थी। ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो। और ये दिल्ली सल्तनत पर शासन करने वाली एकमात्र महिला थी। ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पूछा जाता है प्रथम शासक कौन? तो रजिया। अगला प्रश्न है, सांकेतिक मुद्रा चलाने वाला सुल्तान कौन सा? इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। सांकेतिक मुद्रा किसने चलाया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने चलाया था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मोहम्मद बिन तुगलक की बात करें तो 1325 से लेकर 1351 तक जो है तुगलक वंश का शासक था। और इसने देवगिरी के असफल आक्रमण अभियान के बाद उन्नीस सॉरी तेरह सौ तीस में तेरह सौ तीस में सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था। और ये किसका था? तो तांबे तथा पीतल का मुद्रा था, ये ध्यान रखिएगा। और इसके बारे में एक पॉइंट और ध्यान रखिएगा, इसने देवगिरी देवगिरी का नाम बदलकर क्या रखा था? दौलताबाद रख दिया था। क्या? देवगिरी का नाम बदलकर दौलताबाद किसने? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने। ठीक है, ये सारे पॉइंट्स आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत का अंतिम राजवंश कौन था? ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अक्सर पूछा जाता है। दिल्ली सल्तनत का अंतिम राजवंश कौन था? तो आपका था लोधी वंश। ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लोधी वंश की स्थापना किसने की थी? तो बहलोल लोधी ने की थी। और अंतिम शासक कौन? इब्राहिम लोधी अंतिम शासक था। आपने, आपको ध्यान होगा इब्राहिम लोधी और बाबर के बीच कौन सा युद्ध हुआ था? तो 1526 में कौन सा? पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। ठीक है, तो ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए पहला राजवंश कौन था? अब ध्यान सुनिएगा। दिल्ली सल्तनत की स्थापना किसने की थी? तो ऐबक ने थी। और किस वंश की स्थापना? गुलाम वंश की स्थापना। गुलाम वंश की कार्यकाल की बात करें 1206 से लेकर 1290। अब ध्यान से सुनिएगा। और उसके बाद कौन सा वंश आता है? खिलजी वंश आता है। खिलजी वंश 1290 से लेकर 1320 ईस्वी तक, सबसे कम जो है यही शासन किया था दिल्ली सल्तनत पर। उसके बाद आपका है तुगलक वंश। तुगलक वंश आपका 1320 से लेकर 1414 तक था। सर्वाधिक पूछा जाए तो सर्वाधिक दिल्ली सल्तनत पर तुगलक वंश ने शासन किया था। उसके बाद आपका आता है सैयद वंश। सैयद वंश 1414 से लेकर 1451 तक, 1451 तक जो है कौन सा? तुगलक, ओ, सैयद वंश। उसके बाद आपका था लोधी वंश, अंतिम राजवंश था लोधी वंश 1451 से लेकर 1526 तक। ठीक है, ये सारे पॉइंट्स आप ध्यान रखिएगा। सर्वाधिक किसने? तुगलक वंश ने, कम खिलजी वंश ने, ये भी पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, हौज खास शाही टंकी कहां पर स्थित है? हौज खास वर्तमान में कहां पे है? तो ये दिल्ली में स्थित है। वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये हौज खास का मतलब होता था पानी की टंकी। अगला प्रश्न है, इब्न बतूता किस देश से भारत में आया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इब्न बतूता किस देश का था? तो आपका था मोरक्को का। ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इब्न बतूता भारत कब आया था? तो 1333 ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक के समय में भारत आया था। पूछा जाता है किसके समय में? तो मोहम्मद बिन तुगलक के समय में यह भारत आया था, मोरक्को का था। इसकी रचना ध्यान रखिएगा, किताब उल रहेला। अक्सर पूछा जाता है किताब उल रहेला किसकी पुस्तक है? तो ये आपका इब्न बतूता की पुस्तक है। ठीक।
अगला प्रश्न है, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कुव्वत उल उल इस्लाम मस्जिद के बारे में विचार करना है, देखते हैं। पहला कह रहा है यह दिल्ली, दिल्ली सुल्तान द्वारा निर्मित पहली सामूहिक मस्जिद थी। दूसरा है इस मस्जिद के मीनार को अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाया था। देखिए दिल्ली सुल्तान सुल्तान द्वारा निर्मित पहली मस्जिद थी, ये सही है। और इस मस्जिद के मीनार को अलाउद्दीन खिलजी ने नहीं बनवाया था, किसने बनवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था। ठीक है, ये पॉइंट्स आप ध्यान रखिएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक। तो इसका करेक्ट आंसर होगा आपका क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका वन, केवल वन इसका सही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अध्याय फोर, अध्याय फोर का नाम है मुगल साम्राज्य। इससे पहला प्रश्न है, अकबर के द्वारा इबादत खाना का निर्माण किस शहर में करवाया गया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न, ध्यान रखिएगा इसको। इबादत खाना का निर्माण किस शहर में करवाया गया था अकबर के द्वारा? तो फतेहपुर सीकरी में। ऑप्शन क्या हो जाएगा? थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब कब करवाया गया था? तो ग्यारह पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में। कब? पंद्रह सौ पचहत्तर में इबादत खाने की स्थापना करवाई थी फतेहपुर सीकरी में। किसने? अकबर ने। अकबर के बारे में हम कुछ पॉइंट्स और बता रहे हैं, इसको ध्यान सुनिएगा। कार्यकाल की बात करें अगर अकबर की तो पंद्रह सौ छप्पन से लेकर सोलह सौ पांच ईस्वी तक। ठीक है, और इसने कुछ कौन कौन से कार्य किए थे? तो पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में दास प्रथा को समाप्त किया था। उसके बाद पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में क्या किया था? तीर्थ यात्रा कर को समाप्त किया था। उसके बाद आपका आता है पंद्रह सौ चौसठ, पंद्रह सौ चौसठ में क्या किया था? जजिया कर पर रोक लगाया था। अब पंद्रह सौ बयासी ध्यान रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें आपका इसने क्या किया था? दीन इलाही धर्म की स्थापना की थी पंद्रह सौ बयासी में। जो इतना सारा पॉइंट बताया हूं इसको ध्यान से रखिएगा। अगला प्रश्न है, खुर्रम किसका पुत्र था? खुर्रम जो है किसका पुत्र था? तो इसका सॉरी हाँ ठीक है, खुर्रम किसका पुत्र था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, जहांगीर का पुत्र था खुर्रम। खुर्रम जो है किस किसका नाम था? तो शाहजहां का पहले नाम क्या था? तो खुर्रम था। और शाहजहां के पिता का नाम क्या था? तो जहांगीर। ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। मुगल सम्राट को जिंदा पीर कहा जाता है। मुगल सम्राट को, किस मुगल सम्राट को जिंदापुर जिंदा पीर कहा जाता है? तो आपका औरंगजेब को कहा जाता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। औरंगजेब अपने खर्च के लिए कुरान की आयतें लिखता था और टोपी सिलता था, इसलिए इसे इन्हीं कारणों की वजह से इसे जिंदा पीर कहा जाता था। ठीक है, ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस जनजाति ने मुगल शासकों को सत्रह बार हराया था? सत्रह बार मुगल शासकों को किस जनजाति ने हराया था? तो आपका अहोम ने हराया था। ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर होगा। ये पूर्वी भारत का जो है, उत्तर पूर्व भारत का जो है क्या है, जनजाति है। वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बाबर ने बाबर ने भारत में मुगल शासन किस वर्ष में स्थापित किया? आप सभी को पता है 1526 में। 1526 में कौन सा युद्ध हुआ था? आपका पानीपत का युद्ध हुआ था। किसके बीच? तो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। और लोदी इसमें पराजित हुआ और बाबर ने जो है मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। और उसके बाद बाबर के कुछ युद्ध के बारे में बात करते हैं। 1527 में कौन सा युद्ध हुआ था? आपका खानवा का युद्ध हुआ था। किसके बीच? राणा सांगा और बाबर के बीच। उसके बाद आपका 1528 आता है, इसमें कौन सा युद्ध हुआ था? चंदेरी का युद्ध हुआ था। किसके बीच? तो बाबर और मेदिनी राय के बीच। उसके बाद आपका पंद्रह आता है, इसमें कौन सा युद्ध हुआ था? आपका घाघरा का युद्ध हुआ था। किसके बीच? महमूद लोदी और बाबर के बीच। अब बाबर की मृत्यु कब हुई थी? 1530 में बाबर की मृत्यु हो गई थी। ठीक है, ये सारे पॉइंट्स आप ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। मुगल सम्राट बाबर के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कह रहा है, वह चौदह सौ चौरानवे में फरगना का सिंहासन पाने में सफल हुआ। चौदह सौ चौरानवे फरगना का सिंहासन पाने में सफल हुआ, सही है। और 1526 में उसने दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को हराया था, अभी हमने पीछे बताया, सही है। जब ये फरगना का शासक बना था तो ये मात्र 12 वर्ष का था, ठीक है। और 1526 में पानीपत का युद्ध और इब्राहिम लोदी के हराया था, दोनों सही है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, दोनों सही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। मुगलों को जागीर, मुगलों की जागीर दिल्ली सुल्तानों में से किसके बराबर थे? जो जागीर व्यवस्था थी मुगलों की, उसमें करा दिल्ली सुल्तानों में किसके बराबर थी? तो इक्ता, दिल्ली में क्या थी? इक्ता व्यवस्था थी। ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इक्ता प्रणाली की शुरुआत किसने की थी? तो इल्तुतमिश को माना जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है अध्याय पांच। अध्याय पांच आ गया आपका, इसका नाम क्या है? शासक और इमारतें। पहला प्रश्न है इसमें, कुतुब मीनार की पहली मंजिल किसने बनवाई थी? कुतुब मीनार की पहली मंजिल जो है किसने बनवाई थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था। ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसने कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसकी नींव रखी थी और इसको पूरा किसने करवाया था? तो इसको पूरा आपका इल्तुतमिश ने करवाया था, ठीक है। इल्तुतमिश ने इसे पूरा करवाया था। और ये कहाँ पे है? तो महरौली दिल्ली में है ये। अगला प्रश्न है, किस राजा ने कंदरिया महादेव के मंदिर का निर्माण करवाया था? कंदरिया महादेव के मंदिर का निर्माण किस राजा ने करवाया था? तो आपका करवाया था ये ऑप्शन वन इसका राइट आंसर हो जाएगा, राजा धंगदेव चंदेल ने करवाया था। वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चंदेल वंश के शासक राजा धंगदेव चंदेल ने कंदरिया महादेव के मंदिर का निर्माण करवाया था। और ये कहाँ पे है? तो ये मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित है। और इस ये मंदिर किसका मंदिर है? तो ये शिव जी को समर्पित है, ठीक है। अगला प्रश्न है, दिल्ली स्थित जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? सभी को पता है, कॉमन प्रश्न है। जामा मस्जिद का निर्माण शाहजहां ने करवाया था। और किसका निर्माण करवाया था इसने? लाल किले का निर्माण करवाया था। और किसने? ताजमहल का निर्माण भी इसने करवाया था। ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मुगल वास्तुकला से संबंधित पित्रादुरा, पित्रादुरा है, पित्रादुरा क्या है? तो पित्रादुरा एक शैली थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। संगमरमर अथवा बलुआ पत्थर को अलंकृत करने की तकनीक क्या कहलाती थी? पित्रादुरा शैली कहलाती थी। संगमरमर तथा बलुआ पत्थरों पे जो डिजाइन होते थे वही है। ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, हौज ए सुल्तानी किसके द्वारा बनवाया गया था? हौज ए सुल्तानी किसके द्वारा बनवाया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इल्तुतमिश के द्वारा बनाया गया था। हौज ए सुल्तानी मतलब इसका अर्थ होता है राजा का जलाशय, ठीक है, वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जलाशय था। अगला प्रश्न है, चर्च वाली गोथिक शैली, गोथिक शैली किसकी शैली है? आपका ये चर्च की शैली है। पहली बार का निर्माण कब किया गया था? गोथिक शैली का पहली बार निर्माण कब किया गया था? तो आपका हो जाएगा कहाँ पे किया गया था? तो फ्रांस, ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बस इतना ध्यान रखिएगा, गोथिक शैली किससे संबंधित है? तो ये आपका चर्च से संबंधित है, ठीक। अध्याय छह, नाम है नगर व्यापारी और शिल्पकार। पहला प्रश्न इसमें, हम्पी नगर कौन सी नदियों की घाटी में स्थित है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हम्पी नगर कौन सी नदी घाटी में स्थित है? तो आपका वन थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, एक और दो, यानी कृष्णा और तुंगभद्रा के घाटी में स्थित है आपका हम्पी नगर। हम्पी नगर की बात करें अगर हम, तो ये आपका विजयनगर साम्राज्य की क्या थी? राजधानी थी। वर्तमान में कहाँ पे है? तो ये आपका कर्नाटक राज्य में है। हम्पी विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी और विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने की थी। ये पॉइंट्स भी आप ध्यान रखिएगा। तुंगभद्रा नदी की ही बात कर लेते हैं हम, तो कर्नाटक के कुदली में तुंगा और भद्रा नदी के मिलने से यह बनती है तुंगभद्रा नदी। कृष्णा नदी कहाँ से निकलती है? तो आपका ये महाबलेश्वर पर्वत से निकलती है। ये पॉइंट्स भी आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पे स्थित है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पे? तो अजमेर शरीफ राजस्थान में स्थित है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे स्टेट भी दे दिया है, लेकिन राजा अजमेर में है, ठीक है, अजमेर शरीफ राजस्थान में है। और शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की बात करें, इन्होंने चिश्ती संप्रदाय की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, बीदर के शिल्पकार किस जड़ाई के काम के लिए प्रसिद्ध थे? बीदर के शिल्पकार शिल्पकार किस जड़ाई के काम के लिए प्रसिद्ध थे? तो आपका ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा, एक और दो दोनों, यानी चांदा और तांबा तांबे के जड़ाई के लिए प्रसिद्ध थे बीदर के शिल्पकार। बीदर जो है कहाँ पे है? तो ये कर्नाटक राज्य में है, ठीक है। अगला प्रश्न है, किसे मक्का का प्रस्थान द्वार कहा जाता? किसे मक्का का प्रस्थान द्वार कहा जाता? सूरत को कहा जाता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? टू इसका करेक्ट आंसर, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे लोग जो है हज यात्रा पे जाते हैं यहीं से, तो सूरत को मक्का का प्रवेश द्वार यानी प्रस्थान द्वार कहते हैं। अगला प्रश्न है, हम्पी के वास्तु वैभव के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हम्पी की बात कर रहा है, हम्पी कृष्णा तुंगभद्रा बेसिन में स्थित है, सही है, और इसके निर्माण में किसी चूना पत्थर या किसी जोड़ने वाले मसालों का उपयोग नहीं किया गया, यह भी सही है। जो हम्पी की जो वास्तु वैभव है, वास्तुशैली है, उसमें करा है, इसके निर्माण में किसी चूना पत्थर का, का पत्थर या किसी जोड़ने वाले मसालों का प्रयोग नहीं किया गया। इसमें जो है आपका खांचों का प्रयोग, जैसे ईंट के खा, खांचे होते हैं ना, ऐसे खांच, खांचों का प्रयोग, मसालों का प्रयोग नहीं, ये खांचों से बना गया है, ठीक है, तो दोनों सही है इसमें।
अध्याय सात है जनजातियां, खाना बदोश और एक जगह बसे हुए समुदाय। इसमें पहला प्रश्न देखते हैं, गखर लोगों के मुखिया कमाल खान गखर को बादशाह अकबर ने क्या बनाया था? गखर लोगों के मुखिया कमाल खान को बादशाह अकबर ने क्या बनाया था? तो इन्हें आपका मनसबदार, ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन वन। और जो है ये जो कमाल खान है ये आप किस किस जनजाति से थे? तो आपका ये खोखर जनजाति से, खोखर जनजाति। अगला प्रश्न है, उत्तर पश्चिम में रहने वाली शक्तिशाली जनजातियां कौन सी हैं? उत्तर पश्चिम में रहने वाली जनजाति यानी पाकिस्तान अफगानिस्तान के क्षेत्र में, तो आपका बलोच जनजाति, ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अकबर के प्रसिद्ध सेनापति राजा मान सिंह ने चेर लोगों पर हमला कब किया? अकबर के सेनापति थे राजा मान सिंह। मान सिंह ने पूछ रहा चेर लोगों पर हमला कब किया था? तो आपका किया था उन्होंने पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में। ठीक है, पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में हमला किया था और हराया भी था। ऑप्शन टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अहोम राज्य के लिए जिन लोगों से जबरन काम लिया जाता था वे क्या कहलाते? अहोम राज्य के लिए जिन लोगों से जबरन काम लिया जाता उसे क्या कहा जाता था? उसे पाइक कहा जाता था। ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मध्यकाल के दौरान गखर जनजातियों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। गखर जनजातियों के बारे में विचार करना है। गखर जनजातियों का प्रमुख कमाल खान गखर था, सही है। मुगल सम्राट जहां जहांगीर द्वारा उसे मनसबदार बनाया गया, नहीं जहांगीर द्वारा नहीं, अभी हमने पीछे पढ़ा किसके द्वारा दिया गया था, तो अकबर के द्वारा प्रदान किया गया था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, केवल एक। अध्याय आठ है ईश्वर से अनुराग। इसमें पहला प्रश्न है, गुरु गोविंद सिंह ने खालसा की स्थापना यानी खालसा पंथ की का निर्माण कब किया था? गुरु गोविंद ने खालसा पंथ की निर्माण कब किया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सोलह सौ निन्यानवे में। ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गुरु गोविंद ने खालसा पंथ की शुरुआत की थी सोलह सौ निन्यानवे में और ये सिखों के दसवें गुरु थे, ध्यान रखिएगा। अच्छा, सिख धर्म के पहले गुरु कौन थे? यानी गुरु नानक देव, इन्हें, इन्हें ही आपका सिख धर्म का संस्थापक माना जाता है। अगला प्रश्न है, नैयार संप्रदाय के लोग किनकी भक्ति करते थे? नैयार संप्रदाय के लोग किनकी भक्ति करते थे? तो आपका शिव की भक्ति करते थे। वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नैयार संप्रदाय में आपका तिरसठ लोग थे, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, सोलह सौ छह ईस्वी में किस सिख गुरु को मृत्युदंड दिया गया? तो सोलह सौ छह ईस्वी में किस सिख गुरु को मृत्युदंड दिया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, गुरु अर्जुन देव। गुरु अर्जुन देव की बात करें तो आपका ये पांचवें गुरु थे सिखों के और इन्होंने जो है स्वर्ण मंदिर, स्वर्ण मंदिर का काम पूरा करवाया था। ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और किसने दिया था, किसके समय में? तो जहांगीर के समय में। ठीक है, ये पॉइंट्स भी आप ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, संग्राम शाह की उपाधि किसने धारण की थी? संग्राम शाह की उपाधि किसने धारण की थी? तो गोंड राजा अमन दास ने संग्राम शाह की उपाधि धारण की थी। वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मार्टिन लूथर ने बाइबिल का अनुवाद किस भाषा में किया? मार्टिन लूथर ने बाइबिल का अनुवाद किस भाषा में? तो इन्होंने जर्मन भाषा में किया था। ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना किस भाषा में की है? तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना किस भाषा में? तो आप सभी को पता है अवधी भाषा में है ये। ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अलवार तथा नैयार संतों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अलवार तथा नैयार संत के बारे में पूछ रहा है, तो तिरसठ नैयार थे, अभी हमने पिछले बताया तिरसठ और बारह क्या थे, अलवार थे, तो ये सही है। दिव्य प्रभु धाम में नैयार के गीत का गीत संकलित किए हैं, नहीं दिव्य प्रभु धाम में नैयार के नहीं, आपका अलवार के गीत संकलित किए गए हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन वन, केवल एक सही है। ठीक है, अगला प्रश्न है, सूफीवाद के ऋषि सिलसिले के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सूफीवाद के ऋषि सिलसिले के बारे में पूछ रहा है, तो पहला कह रहा है यह पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी के दौरान कश्मीर में फला फूला ऋषि सिलसिला, ये भी सही है। यह सिलसिला शेख नसरुद्दीन वली द्वारा स्थापित किया गया, तो ये भी सही है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा, दोनों सही है। ठीक है, ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अध्याय थ्री सॉरी अध्याय नाइन, क्षेत्रीय संस्कृतियों का निर्माण। क्षेत्रीय संस्कृतियों का निर्माण, पहला प्रश्न है इसमें, दोचला और चौचला स्थापत्य शैली का संबंध किस क्षेत्र से है? दोचला और चौचला स्थापत्य शैली का संबंध किस क्षेत्र से था? तो ये आपका हो जाए बंगाल क्षेत्र से। ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोचला का अर्थ होता है दो छते वाली या छप्परदार जो है ये झोपड़ी, और चौचला का मतलब होता है चार परतों वाली, और ये मंदिर निर्माण की शैली थी। ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा, बंगाल की स्थापत्य शैली है। अगला प्रश्न है, मणि प्रवालम क्या है? मणि प्रवालम क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, यह क्या है आपका लेखन शैली थी। ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, और ये आपका केरल में प्रचलित थी। ठीक है, और इस शैली में लिखी पुस्तक का नाम क्या है? लीला तिलकम। लीला तिलकम इस शैली में लिखी गई पुस्तक है, व्याकरण से संबंधित था। अगला प्रश्न है, राजस्थान के संदर्भ में चार भा, चारण भाट कौन लोग होते थे? चारण भाट कौन लोग होते थे? तो ऑप्शन थ्री, कहानी काव्य गीत गाने वाले लोगों को क्या कहा जाता था राजस्थान में? चारण भाट कहा जाता था। ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, चित्रकला चला की कला की बसोली शैली, चित्रकला की बसोली शैली का विकास किस जगह पे हुआ था? इसका विकास जो है आपका हिमाचल प्रदेश। ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा, बसोली शैली चित्रकला से संबंधित, तो ये आपका हिमाचल प्रदेश। अगला प्रश्न है, मंगल काव्य किस क्षेत्र से संबंधित साहित्य कृत है? मंगल काव्य किस क्षेत्र से संबंधित साहित्य कृत है? तो आपका बांग्ला से। ऑप्शन टू इसका राइट आंसर हो जाएगा, मंगल काव्य। अगला है, चौदहवीं शताब्दी के ग्रंथ लीला तिलकम के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लीला तिलकम यह मलयालम में लिखी गई ऐसी पहली साहित्यिक पुस्तक है जो व्याकरण और काव्य से संबंधित है। सही, अभी हमने पीछे बताया। इस पुस्तक की रचना मलयालम भाषा में की गई, नहीं मलयालम भाषा में के अलावा जो है संस्कृत भाषा, संस्कृत भाषा और क्षेत्रीय भाषाओं में किया गया था। ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या, इसका पहला ही सही हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न है अध्याय अध्याय दस आ गया आप, अठारहवीं शताब्दी में नए राजनीतिक गठन इसका नाम है। इसमें पहला प्रश्न देखते हैं, जोधपुर के राजा अजीत सिंह को कहाँ की सूबेदारी मिली थी? जोधपुर के राजा अजीत सिंह को कहाँ की सूबेदारी मिली थी? तो इन्हें आपका गुजरात की, वन इसका करेक्ट आंसर हो जाए गुजरात की। देखिए जहांदार शाह जो था, जहांदार शाह ने मारवाड़ के राजा अजीत सिंह को महाराजा की महाराज की उपाधि दी थी। किसकी उपाधि? महाराज की उपाधि दी और गुजरात का क्या सूबेदार बनाया था। वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बंदा बहादुर को कब मार दिया गया? बंदा बहादुर को जो है कब मारा गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, सत्रह सौ सोलह ईस्वी में। किसके द्वारा? फर्रुखसियर के द्वारा। ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नादिर शाह ने दिल्ली पर आक्रमण कब बोला था? नादिर शाह ने दिल्ली पर आक्रमण कब बोला था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किया था। ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर। किसके समय में? तो महमूद शाह के समय में। महमूद शाह के समय में इसने आक्रमण किया था, अक्सर पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, जाटों ने अंबर और आगरा की शैलियों का समन्वय करते हुए विशाल बाग कहाँ बनवाया? विशाल बाग कहाँ बनवाया? विशाल बाग महल जो है कौन? जाटों के अंबर और जाटों ने अंबर और आगरा शैलियों का समन्वय करते हुए विशाल बाग का महल जो है कहाँ बनवाया था? तो दीग में बनवाया था। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सिंधिया जो है किससे संबंधित है? तो ये आपका ग्वालियर से संबंधित है सिंधिया। गायकवाड़ आपका बड़ौदा से और भोसले आपका नागपुर से संबंधित है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसमें दस चैप्टर थे, दसों हमने दसों चैप्टर के प्रश्नों को हमने देख लिया। तो ये रहे आज के प्रश्न। Thank you for watching.